हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में और मैं हूं तनु। अगर आप अपने फेस के लिए कोई फेस पैक ढूंढ रहे हैं तो आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये रेमेडी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनाई हुई है और आपके फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगी। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इस फेस पैक का इस्तेमाल करते हैं तो आपके होने वाली प्रॉब्लम जो फेस पर एक्ने दाग की जो प्रॉब्लम होती है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। आपके दाग चाहे किसी भी तरीके के हों या फिर आपके चेहरे पे बहुत ही ज़्यादा ड्राइनेस है और आपके चेहरे पे बिल्कुल भी चमक नहीं है, बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, अगर आप इस पैक का इस्तेमाल करते हैं तो आपके दिन पे दिन खूबसूरती बढ़ेगी और आपका चेहरा दमकता रहेगा। इस फेस पैक को किस तरीके से बनाना है ये बताने से पहले मेरी बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है, थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो एक लाइक ज़रूर करें। फ्रेंड्स, हमें इस रेमेडी को बनाने के लिए एक टमाटर चाहिए। हमें आधा टमाटर ही इस्तेमाल करना है। ये आपके फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। आपके कील मुहासे या फिर आपके टैनिंग हो रही है या फिर कोई भी प्रॉब्लम है आपके फेस से, तो ये टमाटर आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हेल्प करता है। इसमें बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आपको यहाँ पर एक टमाटर लेना है और इसको आपको आधा कट कर लेना है। इसके बाद आपको करना है कद्दूकस। मैं इस तरीके से कद्दूकस कर रही हूँ और फ्रेंड्स, आपका जब ये कद्दूकस हो जाए तो आपको इसका छिकल जो है उसको फेंकना नहीं है, हम उसको आगे काम में लेंगे। तो इस तरीके से आप इसका पूरी तरीके से पल्प निकाल लीजिए। ये पूरी तरीके से कद्दूकस हो गया है। अब हम छन्नी की मदद से इसका रस निकाल लेंगे। ये बीज रह जाएंगे आपके और इसका जो गूदा है वो पूरी तरीके से निकल जाएगा। इस तरीके से आप चाहें तो किसी कपड़े की मदद से भी इसका रस निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से ये टमाटो वो निकल चुका है इसका रस। ये आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होता है। आप फ्रेंड्स इस फेस पैक को एक बार इस्तेमाल करके ज़रूर देखें। अब हमें इसमें कुछ चीज़ें ऐड करनी हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। अगर आपके स्किन पर बहुत ही ज़्यादा ड्राइनेस है तो ये दही जो है आपकी ड्राइनेस को ख़त्म करता है और आपके स्किन पर मॉइस्चराइज़र का काम करता है। तो इसलिए हमने यहाँ पर आधा चम्मच दही का इस्तेमाल किया। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं हनी। हनी भी आपके स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। एक्ने की प्रॉब्लम होती है या फिर किसी भी तरीके के दाग धब्बे होते हैं उनको कम करने में हेल्प करता है। अगर आपको सन टैन की प्रॉब्लम हो गई आपके फेस पे तो उसको भी ख़त्म करता है। तो इसलिए हम यहाँ पर हनी का इस्तेमाल कर रहे हैं और वो भी हमने आधा चम्मच ही लिया है। अब हम इसको ऐड कर देंगे।
अब हम इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस हमें यहाँ पर सिर्फ तीन चीज़ें की ही ज़रूरत है। और फ्रेंड्स, इसमें से अगर आपको कोई चीज़ सूट, सूट नहीं करती है तो आप प्लीज़ उसको बिल्कुल भी चेहरे पे ना लगाएं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद एप्लीकेशन देख लेते हैं कि किस तरीके से इसको अप्लाई करना है। ये जो मैंने आपको बताया था कि आपको छिलका नहीं फेंकना है टमाटर का, अब हम इसकी हेल्प से ही अपने फेस पे लगाएंगे। मैं आपको अपने हाथों पे लगा के दिखा रही हूँ, आपको ये जो है अपने फेस पर लगाना है। इस तरीके से आप इसमें पैक को लेते जाइए और अपने पूरे चेहरे पर अप्लाई कर लीजिए इस तरीके से। और फ्रेंड्स, ये आप रात के टाइम करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, और वरना आप ये किसी टाइम भी कर सकते हैं। और आप ये इस फेस पैक को डेली इस्तेमाल करें तो आपको ज़्यादा ही अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। अगर आप डेली नहीं कर पा रहे हैं तो आप एक दिन छोड़ के ज़रूर इसका इस्तेमाल करें। आप इसको 10 से 20 मिनट अपने फेस पे रखें जब तक ये सूख नहीं जाता, और उसके बाद आप पानी से वॉश कर लें। आपके चेहरे से जो भी प्रॉब्लम है, दाग धब्बे की, ड्राइनेस की, कोई भी प्रॉब्लम है तो वो आपकी धीरे-धीरे सॉल्व हो जाएगी। और फ्रेंड्स, आप कोई भी होम रेमेडी यूज़ करते हैं तो शायद आपको एक बार में रिज़ल्ट ना मिले, लेकिन आप लगातार उसको करते रहते हैं तो आपको उस फ़र्क ज़रूर पड़ता है। इसलिए आप कम से कम 15-20 दिन इस रेमेडी का इस्तेमाल करें। आप खुद देखेंगे आपकी स्किन पहले से कितनी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, आपके चेहरे पे चमक होगी, ग्लोइंग होगा आपका चेहरा, आपके जो दाग धब्बे हैं वो भी हल्के पड़ जाएंगे। तो आप इस तरीके से इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope friends आपको ये वीडियो आज का यूज़फुल लगा होगा। अगर यूज़फुल लगा है तो एक लाइक ज़रूर करें जो आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, और अपने फ्रेंड्स लोगों में भी शेयर करें। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है या फिर आपको कुछ डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और फ्रेंड्स, मैं आपको अभी और ये भी बोल रही हूँ कि अगर आपको इनमें से जो चीज़ सूट नहीं करती है वो आप अपनी स्किन पर बिल्कुल नहीं लगाएं, क्योंकि अगर आप लगा लेते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। तो इसलिए जो चीज़ सूट नहीं करती है वो आप अपने चेहरे पे बिल्कुल ना लगाएं। और फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बराबर में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे आपको सबसे पहले और आप हमारी वीडियो को देख पाएँ। और फ्रेंड्स, आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मैंने आईडी को मेंशन कर रखा है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.